हेलो स्टूडेंट्स, मैं कोमल गुप्ता आपकी केमिस्ट्री टीचर, और आज हम पढ़ रहे हैं हमारी फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर फर्स्ट, जो कि है भाई solution. तो solution में हमने कंसंट्रेशन टर्म्स तक की बात कर ली थी और आज हम बात करने वाले हैं भाई यहाँ पे वेपर प्रेशर के बारे में। वेपर प्रेशर क्या होता है और वेपर प्रेशर के बाद हम बात करेंगे यहाँ से आई हुई कुछ टर्म्स का, जैसे कि हमारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ यहाँ से क्या है स्टार्ट हो जाएंगी। तो सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि भाई वेपर प्रेशर क्या होता है। तो वेपर और प्रेशर दो अलग-अलग टर्म्स हैं। इसका मतलब जहाँ से क्या होना शुरू होगा, हमारी वेपर्स बनना फॉर्म होगी, जहाँ से हमारी वेपर्स प्रेशर लगाना शुरू करेगी भाई वही होगा हमारा वेपर प्रेशर। अब तुम एक एग्जाम्पल देखो भाई, जैसे मेरे पास कोई एक कंटेनर है, इसमें क्या भरा हुआ है, मैंने लिक्विड भरा हुआ है जी, भर दिया बहुत सारा लिक्विड। अब ये जो लिक्विड भरा हुआ है यहाँ पे बहुत सारा, इसमें तुम मुझे बताओ कि मानो भाई ये कंटेनर कैसा है, ओपन कंटेनर है। कैसा है भाई, ओपन कंटेनर है। अब इस ओपन कंटेनर में तुम ये देखो, मैं अगर यहाँ पे कोई बर्नर लगा दूं और इसको क्या करूं भाई, इसको हीट करके यहाँ वेपर्स बनाना क्रिएट करूं तो वेपर्स बन जाएगी, बिल्कुल बन जाएगी, क्योंकि पानी है, वेपर्स बनना बहुत नॉर्मल बात है। पर क्या होगा, वेपर्स तो बन जाएगी और बन के भाई उड़ जाएगी, तो यहाँ पे प्रेशर बनेगा क्या? नहीं। ऐसे कैसे प्रेशर बनेगा जब वेपर्स रुक ही नहीं रही, वो तो उड़ जा रही है, अपना प्रेशर किस पे लगाएगी? तो इसके लिए भाई पहली सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, वेपर प्रेशर सिर्फ और सिर्फ क्लोज कंटेनर में लगता है। कैसे कंटेनर में लगता है भाई? क्लोज कंटेनर में। जैसे तुम ये देखो भाई, मेरे पास ये कोई कंटेनर है, ठीक है। अब इस कंटेनर में मैंने यहाँ पे बहुत सारा पानी भर दिया। अब पानी भरने के बाद क्या किया मैंने, इसको हीट करना शुरू किया। हीट करना शुरू करूंगी तब क्या होगा भाई, यहाँ पे इसकी वेपर्स बनना शुरू हो जाएंगी। अब ये जो वेपर्स बनना शुरू होंगी, ये इस क्लोज कंटेनर के ये जो वॉल है भाई, यहाँ पे अच्छा खासा प्रेशर लगाएगी। तो मानो भाई ये क्या है, इसकी प्रेशर ये वाले की वॉल है, ये मेरे पास जो कंटेनर है मानो भाई ये इतना ही है। अब इसकी वॉल पे क्या कर रही है, ये बहुत स्ट्रांगली प्रेशर एग्जीक्यूट कर रही है। क्या कर रही है भाई, यहाँ पे ये बहुत स्ट्रांग क्या लगा रहे हैं, प्रेशर लगा रहे हैं।
क्योंकि इनको क्या होना है, यहाँ से बाहर निकलना है एटमॉस्फेयर के अंदर। तो ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स वेपर्स में कन्वर्ट होके अपना जो प्रेशर लगाती हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, वेपर प्रेशर। तो सबसे पहली बात, वेपर प्रेशर कभी भी भाई ओपन कंटेनर में तो लगेगा नहीं। अब दूसरी बात भाई, जैसे ही यहाँ पे क्या हुआ, ये वेपर्स प्रेशर में कन्वर्ट होना शुरू हुई, वैसे ही क्या हुआ, मतलब हमारा लिक्विड स्टेट किस में आना शुरू हुआ भाई, लिक्विड हमारा शुरू आना हुआ गैस में। पहली बात तो इस स्टेट को क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन। और दूसरी बात भाई, यहाँ पे ये जो इक्वेशन बनती है हमारी, ये कैसी बनती है, इक्विलिब्रियम स्टेट यहाँ पे हमारी बनती है। मतलब हमारा वेपर कहाँ पे बनना शुरू हुई है, जहाँ पे हमारा लिक्विड स्टार्ट हुआ है। मतलब एक हल्का सा एक ऐसा पॉइंट आएगा जब लिक्विड और वेपर सेम टेम्परेचर पे होंगी, तो ये इक्विलिब्रियम स्टेट भी है और यहीं पे हमारा वेपर प्रेशर बनना शुरू हुआ। तो सबसे पहली बात हमने पढ़ ली भाई वेपर प्रेशर के बारे में, वेपर प्रेशर होता कैसे है, लगता कैसे है। अब हम ये देखते हैं भाई ये जो वेपर प्रेशर है इसका क्या इफेक्ट होता है, मतलब किन किन चीज़ों से ये इफेक्ट होता है। अब मानो भाई इस बार तो मैंने कंटेनर कैसा लिया है, कोई भी कंटेनर ले लिया, यहाँ मैंने रेक्टेंगुलर लिया है। अगर मैं कंटेनर सर्कुलर ले लूँ या मैं कंटेनर कैसा ले लूँ भाई, क्यूबिकल ले लूँ, तो क्या कोई वेपर प्रेशर लगने में फ़र्क पड़ेगा? सोचो नहीं भाई, फ़र्क कैसे पड़ेगा? अगर मेरा सेम ही बाउल है, उस पर मैं क्या कर रही हूँ, कोई प्रेशर लगा रही हूँ। अब उस वा-, वे-, जैसे मेरे पास ये कोई बाउल है, इसको मैं कितना हीट करती हूँ, ये बात तो टेम्परेचर पे डिपेंड हुई ना, कंटेनर पे कैसे डिपेंड हुई? इसका मतलब तुम्हें समझ में आया हमारा जो इफेक्ट है वो कहाँ कहाँ होगा भाई, does not depends on the shape and size of the container. Shape और साइज से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। And depends on nature of the substance. अब नेचर पे डिपेंड करता है, मतलब जिसको, जिस सब्सटेंस को तुम गर्म कर रहे हो वो क्या है, उसमें कितनी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग है। जिस भी सब्सटेंस में जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होगी भाई, वो उतना ही मुश्किल से वेपर्स बनाना शुरू करेगा। तुम सोचो जैसे वाटर का वेपर प्रेशर कितना होता है भाई, 100 डिग्री सेंटीग्रेड। अब अल्कोहल का कितना होता है भाई, 100 से तो कम होता है, अप्रॉक्स 47-48, ठीक है। तो तुमने स्टार्ट किया दोनों को एक साथ हीट देना, लेकिन तुम सोचो पहले तुम बताओ ये, ये मेरे पास वाटर है, ये रहा मेरे पास वाटर, और यहाँ मेरे पास है भाई अल्कोहल, ठीक है। मैंने इन दोनों को सेम टाइम पे सेम अमाउंट ऑफ हीट देके, टेम्परेचर देके क्या किया, बॉईल करने के लिए रख दिया। अब तुम बताओ भाई पहले कौन सा वाला कंपाउंड बॉईल होना शुरू करेगा?
ऑब्वियस ही बात है अल्कोहल, क्योंकि इसका टेम्परेचर तो ऑलमोस्ट 47 डिग्री के आसपास है, जबकि इसका कितना है भाई 100 डिग्री। जब तक टेम्परेचर यहाँ पे पहुंचेगा ना, ये पानी लिक्विड में कन्वर्ट होना शुरू होगा, वेपर में कन्वर्ट होना शुरू होगा, तब तक तो ये अल्कोहल पूरा उड़ चुका होगा। बात आई समझ में? इसका मतलब जिसके अंदर जितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होंगे उसको क्या करना, वेपर प्रेशर बनाना उतना ही मुश्किल होगा। हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे भाई वाटर है मेरे पास और यहाँ पे मैंने ले लिया इथाइल अल्कोहल। अब तुम देखो वाटर के अंदर तो कितनी स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। अब क्योंकि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है तो ये बॉन्ड्स हुए हमारे स्ट्रॉन्ग और ये हुए वीक, और इसमें तो हाइड्रोफोबिक पार्ट भी ज़्यादा है ना, ये वहाँ तो सिर्फ छोटा सा एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे तो कार्बन है, दो दो पाँच पाँच हाइड्रोजन है, इतना सारा हाइड्रोफोबिक पार्ट है। तो यहाँ पे क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कम होगी जबकि वहाँ पे ज़्यादा। और हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ी, वहाँ हमने ये सारी बातें अच्छे से कर ली। अब वेपर प्रेशर कैसे देखेंगे भाई हम? वेपर प्रेशर हमने C two H five O H का ज़्यादा होगा। क्यों होगा? क्योंकि भाई यहाँ तो फटाफट से ये अल्कोहल क्या होगा, बॉयल होना शुरू हो जाएगा, जबकि पानी को तो 100 डिग्री तक ले जाना पड़ेगा, तब जाके क्या होगा, ये पानी बॉयल होना शुरू होगा। अब आगे देखो, वेपर प्रेशर किस किस चीज़ पे डिपेंड करता है, बताओ तुम सोचो भाई। Vapour pressure direct inversely proportional होता है, किसके होता है? Force of attraction of molecule. जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल्स में क्या लगेगा, अट्रैक्शन फोर्स जितना कम लगेगा, वेपर प्रेशर भाई उतना ही ज़्यादा होगा। हमने एग्जाम्पल देखा भाई, यहाँ पे इथाइल अल्कोहल के मॉलिक्यूल में कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था तो इसका वेपर प्रेशर ज़्यादा था, पर वाटर के केस में भाई यहाँ पे वेपर प्रेशर कम था क्योंकि यहाँ इनकी बॉन्डिंग, इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, इनके बीच का इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा था, इसलिए। तो आई बात समझ में, सारे पॉइंट्स हमने वेपर प्रेशर वाले पढ़ लिए। अब अगली बात करते हैं भाई, यहाँ पे हम नेचर ऑफ सब्सटेंस जो ले रहे हैं, इसके अंदर हमने क्या लिया, हमने पूरा एक लिक्विड ले लिया। अब लिक्विड ले लिया, इसका मतलब हमारा जो सब्सटेंस है वो कैसा है भाई, या तो वॉलेटाइल या तो नॉन वॉलेटाइल। अगर मैं मेरे सब्सटेंस में ऐसी कोई चीज़ ऐड कर दूं जो क्या हो भाई, वेपराइज नहीं होती हो, मतलब नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस क्या होती है, सुनो। जैसे मैंने क्या किया, पानी के अंदर थोड़ी सी मिट्टी डाल दी, तुम गर्म कर लो, कितना ही गर्म कर लो, पानी तो गर्म हो जाएगा, पर क्या मिट्टी गर्म होगी? क्या मिट्टी वेपर्स बनाएगी? नहीं, बल्कि जो तुम्हारा पानी है ना उसके मॉलिक्यूल्स को दबा देगी। एग्जाम्पल देखो एक, उससे तुम्हें बहुत अच्छे समझ में आएगा वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल क्या होता है। ये मेरे पास पूरे कंटेनर में क्या भरा हुआ है भाई, यहाँ पे पानी भरा हुआ है अच्छे से, ठीक है। अब इस पानी के अंदर मैंने कुछ डाल दी भाई, यहाँ पे अच्छी से मिट्टी डाल दी, ठीक है। ये मैंने डाल दी भाई यहाँ पे सॉइल पार्टिकल्स कुछ मैंने डाल दिए, ये है मेरे सॉइल पार्टिकल्स।
और ये है मेरे वाटर, ठीक है। अभी तो कैसा है, ये स्टिर वाटर है, मतलब मैंने इसको शेक नहीं किया। अब अगर मैं इस वाटर को क्या कर देती हूँ भाई, शेक कर देती हूँ, तो यहाँ पे कुछ पार्टिकल्स तो किसके हो गए, सॉइल वाले, और कुछ पार्टिकल्स यहाँ पे किसके होंगे भाई, कुछ पार्टिकल्स यहाँ होंगे वाटर के। ये हो गए वाटर के। अब तुम देखो यहाँ पे तो क्या है, जैसे वाटर मॉलिक्यूल इस केस में स्टिर है, तो यहाँ तो भाई नॉन इक्वल अमाउंट में ये लोग सेपरेट हैं, लेकिन जब मैंने इसको शेक किया क्या हुआ, पानी के साथ भाई हर जगह थोड़े थोड़े सॉइल के पार्टिकल्स आ गए। तो जैसे मैं बॉईल कर दिया, पानी को निकलना है यहाँ से, पर यहाँ से भाई ये जगह ही नहीं दे रहा निकलने के लिए, बल्कि क्या कर रहा है ये उस पानी के वेपर प्रेशर को बढ़ा रहा है। मतलब नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस क्या करती है भाई, उसको निकलने ही नहीं देती, वेपराइज बनने ही नहीं देती, रोकती और है, खुद तो वेपर में कन्वर्ट नहीं होती, पर जो हमारा सब्सटेंस वेपर में कन्वर्ट हो जाता है उसको भी वेपर में कन्वर्ट नहीं होने देती। तो ये होती है हमारी नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस। और वोलेटाइल सब्सटेंस क्या होता है भाई, जैसे हमारा वाटर। तो ये हुआ हमारा वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस। अब यहाँ पे क्या होता है भाई, प्योर वाटर के लिए जो इसका प्रेशर होता है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो होता है। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि ये तो क्या हो जाएगा भाई, इवॉल्व हो जाएगा, जबकि ये क्या होगा, सॉलिड्स के लिए ज़ीरो होता है, क्योंकि यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता, वेपर प्रेशर पे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, तो ये क्या होगा, ज़ीरो ही होगा। यहाँ पे एग्जाम्पल ले लो, वाटर, इथाइल अल्कोहल, सारी सब्सटेंस बॉयल होती है। यहाँ पे तुम देखो यूरिया, यूरिया इवॉल्व नहीं हो, देखो सॉलिड फॉर्म में जब यूरिया होता है तो वो गर्म नहीं होगा, ना ग्लूकोज ना सुक्रोज। टेंडेंसी टू इवोपरेट बिल्कुल हमने देख लिया भाई, वाटर इवोपरेट होता है, अल्कोहल इवोपरेट होता है, जबकि इन तीनों में से कोई भी चीज़ जो है इवोपरेट तो नहीं होती, ये तो हमें अच्छे से पता है। अगर ग्लूकोज को मैं दस दिन के लिए धूप में रख दूंगी तो भी वो इवोपरेट नहीं होगा। तो ये बात अभी हमने करी है वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस की। पर वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस हम पढ़ क्यों रहे हैं, देखो अभी रुको जरा, तुम्हें समझ में आएगा क्यों पढ़ रहे हैं। भाई यहाँ हमने ये देखा कि टेम्परेचर का इफेक्ट जो है हमारे किस पे पड़ता है, वेपर प्रेशर पे। जितनी ज़्यादा हीट हम देंगे हमारे किसी भी सब्सटेंस को, वो उतनी जल्दी वेपर्स बनाएगा। ऑब्वियस सी बात है, मेरे पास दो कंटेनर हैं, यहाँ पे मैंने इस कंटेनर में कितनी हीट दी, सबसे पहले 20 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि यहाँ पे सेम ही अमाउंट ऑफ सब्सटेंस भरे हुए हैं दोनों में, ये भी ए है भाई, ये भी ए है, दोनों एकदम इक्वल हैं। यहाँ पे मैंने जो हीट दी भाई, ये मैंने दी 50 डिग्री सेंटीग्रेड से स्टार्ट करी, तो पहले वेपर्स किसकी बनेगी, इसकी बनेगी, ऑब्वियस सी बात है। तो टेम्परेचर तो वेपर प्रेशर को डायरेक्टली क्या करता है भाई, बढ़ाता है, डायरेक्ट इसका रिलेशन है। साथ में जितना ज़्यादा वेपर प्रेशर बनेगा उतना ही क्या होगा, इवापोरेशन होगा। इनवर्स क्या है इनका, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वाला जो रिलेशन है, बस वही रिलेशन एक उल्टा है।
अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस की। तो मानो भाई मेरे पास एक मिट्टी के पानी वाला solution है, तो मिट्टी के पानी वाले solution में क्या है, एक वॉलेटाइल सब्सटेंस है, यहाँ पे एक सॉलिड है और एक लिक्विड है, ठीक है। अब मैंने ले लिया कोई ऐसा सब्सटेंस, कोई ऐसा लिक्विड सब्सटेंस जहाँ पे क्या है भाई, एक सॉल्यूट होगा एक सॉल्वेंट। ये बात हमने कहाँ करी थी, हमारे solution वाले फर्स्ट चैप्टर में करी थी। हमने सारे सॉल्वेंट्स अलग-अलग तरीके के क्या करे थे भाई, मिक्स करे थे। तो यहाँ पे मैंने एक सब्सटेंस ले लिया, कैसे ले लिए, उसके अंदर मुझे पता है भाई solution के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक होता है हमारा सॉल्यूट और एक होता है भाई हमारा सॉल्वेंट। तो जो हमारा सॉल्यूट होता है ना वो अमाउंट में कम होता है। अगर मैं बोलूँ भाई मेरे पास 90% वाटर है तो मेरे solution में कितना परसेंट सॉल्यूट हुआ भाई, 10%। मैं बोलूँ 50% क्या है भाई solution है, 50% सॉल्यूट है तो वो तो 50% सॉल्वेंट होगा। मैंने बोला 60% मेरे पास वाटर है तो बाकी का 40% क्या होगा, सॉल्यूट होगा। तो ये बात होती है हमारे सॉल्यूट और हमारे सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स की। लेकिन भाई तुम ये बताओ, जैसे मानो अब यहाँ पे हम सॉल्यूट और सॉल्वेंट की बात ही करने वाले हैं, तो यहाँ पे हमने सॉल्यूट को क्या मान लिया, हमेशा के लिए एक कोई सब्सटेंस बी मान लिया, और हमारे सॉल्वेंट को हमने क्या मान लिया, हमारा कोई सॉल्वेंट, कोई सब्सटेंस ए। सॉल्वेंट क्या है ए, सॉल्यूट क्या है बी। और वैसे भी सोचो भाई सॉल्वेंट ज़्यादा अमाउंट में होगा तो पहले ज़्यादा वाला आता है, बड़ा वाला आता है, फिर छोटा आएगा मतलब बी आएगा। दोनों हमारे हमने क्या लिए भाई, स्टेट वाइज लिक्विड लिए। दोनों सब्सटेंस कैसे लिए, वॉलेटाइल, मतलब दोनों का ही क्या बनता होगा, वेपर्स बनते होंगे। तो भाई इसके जब वेपर्स बनेंगे तब क्या होगा, पी नॉट का मतलब होता है प्योर सब्सटेंस के लिए हम बात करते हैं पी नॉट, ठीक है। तो पी नॉट ए और वहां पे जो वेपर प्रेशर हुआ वो हुआ पी नॉट बी। इतनी बात तुम्हें समझ में आई, यहाँ पे हमने क्या-क्या चीजें ली। अब हम बात करते हैं भाई इन सब्सटेंस को अगर हम मिक्स कर दें और solution बना दें तब क्या होगा। जैसे मैंने पी नॉट ए वाला सब्सटेंस लिया और मैंने लिया भाई पी नॉट बी वाला सब्सटेंस। अब मैंने इन दोनों सब्सटेंस को मिला दिया और हीट तो सारे हो ही रहे हैं। तो जब मैंने इन दोनों सब्सटेंस को क्या किया भाई, मिक्स किया, तो मैंने क्या बोला, यहाँ दोनों वॉलेटाइल सब्सटेंस है, इसका मतलब वेपर्स भी दोनों सब्सटेंस के बनेंगे। तो यहाँ पे ये जो वेपर्स बननी शुरू हुई हैं भाई, ये भी दोनों सब्सटेंस की बन रही है। इतनी बात क्लियर है। वॉलेटाइल सब्सटेंस लिया तो दोनों लिक्विड्स के क्या बन रहे हैं भाई, वेपर्स बन रहे हैं। तो दोनों के बन रहे हैं तो इनका टोटल वेपर प्रेशर क्या होगा भाई, इसका वेपर प्रेशर प्लस इसका वेपर प्रेशर, यही होगा ना।
क्योंकि एक का वेपर प्रेशर क्या होता है भाई, उसके मोल फ्रैक्शंस के बराबर। पी ए का क्या हुआ भाई, उसके मोल फ्रैक्शंस के बराबर। पी बी का क्या हुआ, उसके मोल फ्रैक्शंस के बराबर। और इनका टोटल प्रेशर क्या हुआ भाई, P A plus P B. और ये बात हमें किसने कही थी, डाल्टन भाई साहब हमें ये बात बोल के गए थे कि भाई ऐसी कितनी भी सब्सटेंस तुम मिला लो और उनका टोटल सब्सटेंस, टोटल प्रेशर कितना होगा उन सारी सब्सटेंस के सम के बराबर। ये बात किसने बोली थी भाई, डाल्टन्स ने बोली थी। अब यहाँ पे इसकी वजह से जो भी हमने पढ़ा वो किसकी वजह से आया भाई, वो आता है हमारे राउल्ट्स लॉ की वजह से। राउल्ट्स लॉ ने क्या बोला था, एक ऐसा solution जहाँ पे partial vapour pressure of each component is directly proportional to its mole fraction of that component. मतलब पार्शियल वो वेपर प्रेशर होता है पी ए, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, उसी सब्सटेंस के मोल फ्रैक्शन के। बी सब्सटेंस है तो बी सब्सटेंस के मोल फ्रैक्शन के, सी है तो सी के मोल फ्रैक्शन के। ये बात किसने बोली थी, राउल्ट्स लॉ ने। राउल्ट्स लॉ ने क्या बात बोली थी भाई, the partial vapour pressure of each component is directly proportional to its mole fraction. ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, हमें पता है अगर ए सब्सटेंस लेंगे तो ए के मोल फ्रैक्शन के बराबर, अगर बी सब्सटेंस लेंगे तो बी के मोल फ्रैक्शन के बराबर। और हम ये बात भी जानते हैं, हमने कंसंट्रेशन टर्म्स में पढ़ा था, जितने भी सब्सटेंस हमारे solution में होती हैं उन सारे सब्सटेंस के मोल फ्रैक्शन का सम कितना होता है भाई, वन होता है। अब वो substance X A, X B, X C, X D चाहे इनफाइनाइट तक हो, पर उनका सम कितना होगा भाई, वन होगा। ये बात तो हम अच्छे से जानते हैं। तो यहाँ पे भाई ये हमने देखा P is directly proportional to X and P B, partial pressure of B is directly proportional to its mole fraction. ठीक है, तो यहाँ पे हमने इस कांस्टेंट के लिए वर्ड ले लिया भाई के। क्या ले लिया, के। अब के क्या है, तुम देखो के क्या होगा। जैसे कि भाई मैं ये वाली बात बहुत अच्छे से जानती हूँ, मेरे पास है P A is equal to K X A. मैंने अपने इस कांस्टेंट को क्या माना है, के माना है। अब के यहाँ पे माना है और ये सब्सटेंस कौन सा है भाई, ए वाला। अगर ए सब्सटेंस प्योर है तो इसमें बी के मोल फ्रैक्शंस कितने होंगे, जीरो होंगे, क्योंकि अभी तो हम बात सिर्फ एक ही कर रहे हैं ना, एक solution सेपरेट है, उसमें बी है ही नहीं तो उसका मोल फ्रैक्शन कितना होगा, जीरो होगा। जब हम बात दो सॉल्यूशंस की करेंगे तब वहां पे दोनों के मोल फ्रैक्शंस आएंगे, जब एक की कर रहे हैं तो एक के ही मोल फ्रैक्शन आएंगे। तो एक्स बी की हमने यहाँ पे बात की, तो एक्स ए कितना हो जाएगा भाई, वन हो जाएगा, क्योंकि X A plus X B क्या होता है भाई, X A plus X B is equals to कितना होता है भाई, वन। तो ये जीरो है तो एक्स ए कितना हो जाएगा भाई, यहाँ पे हमारा एक्स ए पूरा का पूरा हो जाएगा वन।
इसका मतलब हमारा जो प्रेशर है वो किसके बराबर हो जाएगा, वन के के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर हो जाएगा भाई, के के बराबर हो जाएगा। तो क्या इस टर्म को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, P A is equals to P naught A X A. क्या ये बात समझ में आई? पी ए को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, partial pressure of A is direct is equals to P naught A into X A. P naught A किसका है भाई, प्योर सब्सटेंस का। एक्स ए क्या है हमारे पास, मोल फ्रैक्शन। जैसे हमने एक्स ए के लिए निकाला वैसे ही एक्स बी के लिए हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, एक्स बी में जब हम निकालेंगे तो यहाँ पे एक्स बी के लिए जब निकालेंगे तो एक्स ए हो जाएगा ज़ीरो और एक्स बी हो जाएगा वन, और आंसर क्या आएगा, P B is equal to P naught B X B. तुम्हें ये दोनों फॉर्मूलेज आने चाहिए, दोनों को कैसे निकाला वो भी हमें समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं भाई, यहाँ पे इनके टोटल प्रेशर की बात जो डाल्टन्स ने की थी, क्या की थी, P A plus P B. इसका मतलब टोटल प्रेशर क्या हुआ, P naught A X A plus P naught B X B. अभी अभी हम दोनों चीज़ें निकाल के आए हैं। ये हुई हमारे पास वेपर प्रेशर ऑफ ऐसे solution की बात जहाँ पे भाई दोनों सॉल्यूट और सॉल्वेंट हमारे पास कैसे थे, वोलेटाइल लिक्विड थे। कैसे थे, वोलेटाइल लिक्विड थे। अब हम बात करते हैं भाई यहाँ पे इसके ग्राफ की। ग्राफ में भाई एक साइड हमने ले लिया वेपर प्रेशर और एक साइड हमने ले लिया मोल फ्रैक्शन। क्या ले लिया, वेपर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन। अब तुम ये सोचो भाई, जब तुम वेपर प्रेशर ले रहे हो तब तुमने नीचे लिया है मोल फ्रैक्शन। जैसे यहाँ पे तुम समझने की कोशिश करो, ये मेरे पास ग्राफ है, इधर मैंने ले लिया भाई वेपर प्रेशर और यहाँ पे मैंने ले लिया मोल फ्रैक्शन। मेरे पास फॉर्मूला क्या होता है, कोई बताएगा भाई? यहाँ फॉर्मूला होता है P A is equal to P naught A X A, ठीक है। अब यहाँ मुझे पता है जब मैं किसका ग्राफ बनाऊंगी, एक्स ए का ग्राफ बनाऊंगी, तो मेरे पास अगर मोल फ्रैक्शन एक है यहाँ तो बी के कितने हैं भाई, ज़ीरो। अगर यहाँ बी के कितने हैं, ज़ीरो, अगर यहाँ बी के एक हैं तो एक्स ए के कितने हुए भाई, ज़ीरो। क्या ये बात सही है? जी बिल्कुल। अब यहाँ तुम देखो भाई, ये मेरे पास एक्स ए के मोल फ्रैक्शन कितने हैं, वन। जैसे जैसे मैं इस solution में जाती जा, जा रही हूँ वैसे वैसे भाई मेरे पास जो बी के मोल फ्रैक्शन, ए के मोल फ्रैक्शन है कितने होते जा रहे हैं, ज़ीरो। बी के अंदर तो मोल फ्रैक्शन ए के ज़ीरो ही है ना, यहाँ तो क्योंकि प्योर सब्सटेंस है तो यहाँ ए के वन है, लेकिन जैसे जैसे मैं इसके पास आ रही हूँ वैसे कितने हो गए भाई, ज़ीरो हो गए। सेम बात यहाँ पे है बी के लिए, जैसे जैसे मैं यहाँ पे गई वैसे ही इसके क्या हो गए भाई, ज़ीरो।
और इनका टोटल प्रेशर कितना होगा, P A is equal to P T is equal to P A plus P B. तो ये बात की है हमने किसकी, इन दोनों के मिक्स्ड ग्राफ की। बात आई समझ में? भाई यहाँ पे मोल फ्रैक्शन एक के कितने हैं वन, दूसरे के कितने हैं ज़ीरो, यहाँ पे दूसरे कितना है वन और पहले वाले का कितना है ज़ीरो। तो जब मैं पहले से यहाँ पे जा रही हूँ दूसरे में, जहाँ पे एक्स वन कितना है ज़ीरो, तो ये तो ज़ीरो पे पहुँच रहा है ना, और वहाँ पे कितना है भाई वो ज़ीरो, तो ये भी ज़ीरो पे पहुँच रहा है। तो जब यहाँ पे एक्स वन ज़ीरो है तो ये तो किसकी वैल्यू है पी टू नॉट की, और ये किसकी वैल्यू है भाई पी वन नॉट की। और ये हुआ हमारा P total, P one plus P two. क्या ये ग्राफ सबको समझ में आया? बिल्कुल ऐसे ही हमने ये ग्राफ बनाया है दो लिक्विड्स का, दो ऐसे लिक्विड्स का जो कैसे हैं, दोनों वॉलेटाइल है, ऐसा ग्राफ इनका बनता है। अब नेक्स्ट बात यहाँ पे हम करते हैं vapour pressure of non volatile solute. कैसे सॉल्यूट का नॉन वॉलेटाइल, मतलब भाई यहाँ पे जो हमारे solution के अंदर सॉल्यूट होगा वो होगा नॉन वॉलेटाइल सॉलिड। जैसे अभी पानी के अंदर मिट्टी का एग्जाम्पल हमने लिया, मिट्टी क्या है, एक सॉलिड है और कैसी है, नॉन वॉलेटाइल। मान लो यूरिया, ग्लूकोज, सुक्रोज, तुम किसी को भी डिसॉल्व कर दो भाई, नॉन वॉलेटाइल लिक्विड हमें डिसॉल्व करना है। किसके अंदर करना है, एक ऐसी वॉलेटाइल लिक्विड के अंदर जिसमें खुद का प्रेशर बनता हो पर दूसरे का नहीं बनता हो। जैसे वाटर के अंदर डिसॉल्व कर दो, अल्कोहल में डिसॉल्व कर दो, किसी के अंदर भी तुम डिसॉल्व कर सकते हो। या मैं बोलूँ पोलर में नॉन पोलर को डिसॉल्व कर दो या नॉन पोलर में पोलर को, क्योंकि पोलर और नॉन पोलर आपस में डिसॉल्व होते ही नहीं है। हमें पता है सॉल्युबिलिटी किस किस की होती है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक, जो जैसा होता है वो उसमें घुलता है। अगर तुम पोलर वाले को नॉन पोलर में डिसॉल्व करोगे तो वो डिसॉल्व होगा ही नहीं। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं एक नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट की और एक वॉलेटाइल सॉल्यूट सॉल्वेंट लिक्विड की। तो भाई यहाँ पे मैंने क्या किया, एक ऐसा सब्सटेंस लिया जिसके अंदर प्योर सब्सटेंस है एक, वहाँ पे वी कैसा है भाई मेरा, ऐसा सॉल्यूट है जो क्या है भाई नॉन वॉलेटाइल। अब मैंने उस प्योर सब्सटेंस में क्या मिला दिया, एक नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस मिला दिया। तो नॉन वॉलेटाइल सब्सटेंस मिलाते ही क्या हुआ, जो इसका वेपर प्रेशर बन रहा था नॉर्मली में, जैसे ही मिक्स किया इसको तो इसने क्या किया, इनकी वेपर्स जो बन रही थी उनको रोकना शुरू किया। जैसे यहाँ से तुम सोचो पानी आराम से निकल पा रहा था, तो यहाँ पे इसने जगह रोक दी, तो ये पानी निकलेगा कैसे? तो इसने क्या किया भाई, वेपर प्रेशर को कम किया। तो यहाँ पे जैसे जैसे solution बनता गया वैसे वैसे हमारी वेपर प्रेशर्स क्या होती गई भाई, कम होती गई। बात आई समझ में? ठीक है भाई, यहाँ पे तुम ये बात जान रहे हो, प्योर सब्सटेंस जो हमारा ए है उसका वेपर प्रेशर ज़्यादा है किससे भाई, इस सब्सटेंस से जो हमारे solution के अंदर है। Solution में जो ए है उसका वेपर प्रेशर कम है और प्योर वाले का देखो ना कितना ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ तो ओनली वॉलेटाइल लिक्विड है, जबकि इसमें नॉन वॉलेटाइल जो चीज़ें हैं वो भी मिक्स हो गई हैं।
So on adding non volatile vapour pressure क्या हो जाता है भाई, डिक्रीजेस। नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस को ऐड करते ही वेपर प्रेशर क्या हो जाता है हमारा, डिक्रीज हो जाता है। ये बात हमें यहाँ से अच्छे से समझ में आ चुकी है। नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस का काम ही क्या है, वेपर प्रेशर को डिक्रीज करने का। यहाँ पे हमने देख लिया भाई पी ए जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके है, एक्स ए के। तो पी बी कितना है, ज़ीरो है। क्यों है, क्योंकि ये तो एक नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस है। और तो यहाँ से भाई मैं एक रिलेशन निकालने की कोशिश करूंगी। P is directly proportional to X A है और पी बी किसके बराबर है, ज़ीरो के बराबर। तो तुम देखो मेरे को पता है पी ए किसके बराबर है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है एक्स ए के, और इस प्रोपोर्शनल कांस्टेंट को हमने क्या लिया है, P naught A X A. बिल्कुल सही बात, ठीक है। अब यहाँ से मैं एक और चीज़ जानती हूँ कि X A plus X B जो है किसके बराबर होता है बच्चों, एक के बराबर होता है। ये मोल फ्रैक्शन का आंसर तो सब जानते हैं। यहाँ से मैं इसकी वैल्यू रख सकती हूँ एक्स ए की, क्या भी रख सकती हूँ भाई, एक्स ए किसके बराबर भी हो सकता है, वन माइनस एक्स बी के इक्वल। इसको हम यहाँ से क्या करेंगे भाई, रिप्लेस कर देते हैं, P naught A one minus X B. ये मैंने पी नॉट ए की वैल्यू को पी नॉट ए के साथ एक्स ए की वैल्यू को रिप्लेस कर दिया। किससे कर दिया, वन माइनस एक्स बी से रिप्लेस कर दिया। अब इस पी नॉट ए को मैं यहाँ पे और यहाँ पे क्या कर दे रही हूँ, मल्टीप्लाई कर देती हूँ। P A is equals to P naught A minus P naught A X B, ये इतना यहाँ से आया। अब मैंने क्या किया, इस वैल्यू को यहाँ पे भाई ट्रांसपोज कर दिया। पी ए यहाँ जाएगी तो क्या हो जाएगी भाई, positive, P naught A X B, ये किसके बराबर आ गई पूरी टर्म भाई, पी नॉट ए के बराबर ये पूरी टर्म आ गई। यहाँ तक समझ में आया। अब आगे देखो हमने क्या किया है, यहाँ से आगे हमने ये जो हमारी वैल्यू आई है इसमें से P naught A X B को यहाँ छोड़ दिया और साथ में जो पी नॉट ए इधर वाला है इसके साथ अब हमने इसको ट्रांसपोज कर दिया माइनस पी ए, ठीक है। अगली बार भाई हमने यहाँ से एक्स बी की वैल्यू निकाली, एक्स बी की वैल्यू क्या आएगी, P naught A minus P A upon P naught A. अब बच्चों ये जो आंसर आया है ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये क्या है, ये है हमारी एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। कौन सी colligative property, relative lowering in vapour pressure. कौन सी है भाई, relative lowering in vapour pressure. इसको हम कैसे भी डिनोट करते हैं, आर एल वी पी।
यहाँ देखो ये पूरा चेंज जो क्या है, पहली बात तो एक्स ए के साथ एक्स पूरा ए टर्म है, उसके साथ सिर्फ बी का रिलेशन है, इसलिए रिलेटिव। अब लोअरिंग क्या है, यहाँ से हमारा कितना सब्सटेंस में प्रेशर का क्या हो रहा है, कम हो रहा है। मतलब नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस में जब हम नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस को ऐड करते हैं हमारे किसी वोलेटाइल सब्सटेंस के अंदर, तो कितना प्रेशर में डिक्रीमेंट आता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, relative lowering in vapour pressure. तो भाई कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या होते हैं ये बात तो हम अगली क्लास में करेंगे, लेकिन यहाँ से हमने एक इंपॉर्टेंट रिलेशन देखा। वो रिलेशन हमने क्या देखा, relative lowering in vapour pressure का, और ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी सिर्फ और सिर्फ हमारे सॉल्यूट पे डिपेंड करती है, और कितनी प्रॉपर्टीज होती है इसको पढ़ने के लिए आपको नेक्स्ट क्लास देखनी पड़ेगी। तो तब तक के लिए बच्चों पढ़ते रहिए, हंसते रहिए। Thank you.